एक डिरेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट की डेट के बाद उसका फ्रेंड उसकी डेट को इन्वेस्टिकेशन करने के लिए टाउन में आ जहाँ और एक बहुत ही अजीब फैमिली थी जिसमें रिलेशन्शिप के बीच में कोई भी लिमिट नहीं थी हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको इनोसेंट लाइस ये 1995 की एक हॉल्यूड मिस्ट्री मुवी एक्स्प्लेंट करने वालों इस मुवी की मिस्ट्री से बहुत ही अच्छा वाच बनाती है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्ली इसकी इन्वेस्टिकेशन करने के लिए यहाँ पर पहुच जाता है उस डिरेक्टिव को एलन अपने फादर की तरह समझता था इस वाज़ेस उसे बहुत बुरा लगा एलन को अभी अभी डिवास हो आ है तो अपने बेटी को भी अपने साथ हो लेकर आता है ये इंसेटन फ्रांस में हुआ था तो उसे एक ट्रांसलेटर की जरूरत पढ़ती है एक लड़की थी जिसका नाम था सोलांगे है सोलांगे से एलन को पता चला कि वो डिरेक्टिव एक केस पर काम कर रहा था उस डिरेक्टिव का घर देखने के बाद वहाँ पर एक लेडी की फोटो से दिखी उसी एक इन्वेस्टिकेशन करने के लिए उसके घर पर वो बहुच जाता है उस लेडी का नाम था हेलेना वो हेलेना से गयता है कि उसके घर में सब जगा तुमारी फोटो थी हेलेना ने का कि मेरे हस्बन के गुज़र जाने के बाद वही मुझे सहारा देने के घर इन्वेस्टिकेशन के रहा था जो इंसिडेंट हो Was इसमे किसी के भी कोई गलती नहीं थी एक्चोली हेलेना के बेटे ने अपने पूरी फैमिली से मिलवा दे दिया इसमें उसके एक बेटिये है जिसका नामए Celia Celia का एक फियांसे भी है एलना का बेट है जो सबको लगता है कि मर्डरर है उसका नाम में Jeremy Jeremy की एक वाइफ है जिसका नामए मौड Jeremy अभी-भी घर पर है Celia उसे मिलती है पर उसके हाथ में कुछ था जो छुपा रही थी एक्चुल में जेरेमी को सिलिया के marriage के बारे में पता नहीं था उसकी date fix हो चुकी थी यह इस कागस पर लिखी हूई थी जेरेमी सिलिया से जबरदस्ती एक आगस ले लेता है यह जो एक दुसरे से बर्दाव करते है यह बहुत यह अनाप्रोप्रियेट था ये सब देखने के बाद Alan यहाँ से चला गया उसे लगता है इस फैमिल में कुछ ना कुछ तो गलत हो रहा है सिलिया का और एक फियांसे था जिसके वेडिंग के पहले ही उसके डेथ हो चुकी थी ये फियांसे जेरेमी का भी फ्रेंड था Alan अब जेरेमी पर शक करने रखता है Nixon में हम जेरेमी को उसके वाइप मौड के साथ देखते है मौड जेरेमी से अब डिवास मांग रही थी जेरेमी ने सिर्फ अपनी मदर को जिलस फिल कराने के लिए मौड से शादी की हुई थी इन रियालिटी एक अलग कंट्री से मौड एक प्रोस्टिडूट थी वो नाजी भी थी और इस वजे से जेरेमी की मदर उसे हेट कर दी थी अब तीन साल गुजर चुके है तो मौड चाती है कि जेरेमी उसे डिवास दे दे गया और इसकी प्रोसेस भी वो करने वाले है नेसिन में जेरेमी और सिलिया की फियांसे के बीच में मैच चल रही थी जेरेमी बातरूम गया तो उसे क्वेशन करने के लिए एलन उसके पास पहुचता है इन दोनों पर सिलिया नज़र रख रही थी एलन ने जेरेमे से पूछा कि सिलिया का एक्स फियांसे जब उसकी डेट होई थी तो तुम भी यही थे जेरेमे ने का मुझसे सवाल पुलिस ने बहुत बार पूछे है प्लीस मुझे हरास करना बन कर दो इसके बाद एलन सिलिया के पास है वो कहता है टिरिक्टू के डेट के पहले तुम उसे मिलने के लिए गई हुई थी इसके बारे में हमें डिसकस करना पड़ेगा एलन ने अपना एडरेस उसे दे दिया एलन रात में डारेक्ली सिलिया के घर में छुपकर पहुँच गया था वो देखता है कि मिड नाइट में सिलिया और जेरे में एक दूसरे को चॉकलेट खिला रहे थे इनके मुँव पर चॉकलेट लगा था तो एक दूसरे को किस भी कर दिया यह देखकर वो शौक था एलन ने छुपके से घर में सिलिया को पकड लिया वो कहता है तुम उसे मिलने के लिए क्यों गई थी सिलिया ने कहा कि हमारी मिटिंग फिक्स हुई थी पर वो कभी पहुचा ही नहीं एलन बुचता है कि कुछ सालों पहले तुमारे फियांसे की डेथ हुई थी या इसके बीचे जेरेमी था तुम डिरिक्ट्व से मिलने के लिए क्यों कही थी सिलिया ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है वो डिरिक्ट्व मेरी फैमिली को इन्वेस्टिएट कर रहा था तो उसके बारे मुझे पूछना था ये सारी बाते उपर से जेरेमी सुन रहा था एलन कहता है कि तुमारे बास दो आपसे ने एक तो तुम मुझे रेजिस्ट करो या तुम मुझे केस में हेल्प कर सकती हो सिलिया ने फिर एलन को उसकी फियांसे की कार दिखाए एलन को सिलिया की फियांसे की कार देखनी थी ये देखने के बाद भी उसे कुछ भी इविडन्स नहीं मिलता एलन यहाँ सिर्फ एक दू दिनों के लिए आया हुआ था अगर उसे कुछ भी evidence नहीं मिलता तो यहाँ पर वो stay नहीं कर सकता उसका officer आकर उसे यही बात बताता है कि उसे इस family के अगेंज कोई भी evidence नहीं मिला तो इस वज़े से अब वो यहाँ stay नहीं कर सकता एलन यहाँ से जा रहा था तो उसकी translator रोने लग जाती है उसे लगता है कि पुरी जिन्दगी इस town में योज टक रहेगी वो चाहती थी कि एलन उसे अपने साथ ले कर जाए एलन उसे अभी भी मिला तो इस सारी चीज़ें नहीं कर सकता एलन यह नोटिस करता है और उसे सारा देता है निक्सिन में सिलिया की पूरी फैमिली डिनर कर रही थी हलेना मौड से बुछती है कि तुम्हारी फैमिली का है शाय दो हमें जॉइन कर बात है हलेना को पता था कि मौड के बैरन जर्मनी में और इस कंट्री में आने के लिए स्ट्रगल कर रहे है वो यह सब बाते बोलकर उसे चिड़ा रही थी इस बात पर जेरेमिय और उसकी मदर में जगरा हो जाता है रात में सिलिया के बास उसका फियांसे आया उसे लगता है सिलिया उसे इग्नोर कर रही थी तो उसे पूछ लेता है कि तुम्हें अभी भी लगता है कि हम दोनों को शादी करने चाहिए सिलिया कहती कि अफकोस करने चाहिए वो शोर होकर वहाँ से चला जाता है रात में सिलिया जब अपना वेडिंग ड्रेस टाय कर रही थी तो उसके बाद जेरिमी आया जेरिमी उसे टेच करने लगए सिलिया ने का अब हम छोटे नहीं रहे अब यह सब हम नहीं कर सकते है यह दोनों इंटिमेट होने लगए थे तब ही सिलिया का फियानसे वहाँ पर आया जेरिमी उसे कहता है तुम ब्राइड को wedding dress में नहीं देख सकते है फियांसे ज़रा suspicious होकर यहां से चला गया जरन में फिर से सिलिया के पास आता है पर सिलिया ने का कि आप प्लीज मुझे touch मत करो वो इसके साथ कोई भी physical relationship नहीं रखना चाहती रात में सिलिया एलन के पास आई एलन को लगता था कि सिलिया कुछ ना कुछ तो trouble में है उसे help के लिए पूछ सकती है सिलिया कहती कि प्लीज यहाँ पर रुख जाओ एलन ने का मुझे कुछ ना कुछ तो evidence दो इसके बाद मैं यहाँ पर रुख सकता हो सिलिया के पास कोई भी evidence नहीं था पर वो एलन को kiss कर लेती है एलन की डॉर्टर ने इन दोनों को देख लिया इसके बाद एलन सिलिया को घर बेश देता है रात में जेरेमी और हेलन बात करे थे हेलन जेरेमी से गयती है कि अब यहाँ से जल से जल तुम चले जाओ सिलिया की marriage के वक्त वो जेरेमी को यहाँ नहीं जाती थी हेलना ने का इसलिया को तुमारी वज़े से अलग country में जाना पड़ा था तुमने उसकी life बहुत ही ज़ादा heart कर दी थी मैंने हमेशा तुमें protect किया है पर अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तुमें तुमें protect नहीं कर सकती अगली दिन एलन जाने के लिए ready था पर तभी उसे news मिली कि हेलना का murder हो चुका है अब इस murder की investigation करने के लिए वो यहाँ पर रुख सकता है हेलना को wire से गला घोट कर किसी ने मार दिया था उसके room में जेरेमी को मौर का passport मिला जिसमें लिखा हुआ है कि वो जुईश है उससे बात करने के लिए आता है मौर ने एलन से कहा कि मेरी और जेरेमी के शादी सिर्फ एक समझोता था उसने मेरी जर्मनी से निकलने में help की थी मेरे parents भी अब इसी country में आने वाले है एलन इस बात को जाने देता है सिल्या ने एलन को पास आकर बोचा कि तुम्हें बुरा लग रहा है कि तुमने मुझे किस किया एलन कहता है कि मेरे साथ games खेलना बन करो हेलेना के body का investigate करने के बात उन्हें उसके मूँ में tennis के racket का thread मिला हमने देखा था कि जेरेमी tennis की match ही खेल रहा था उसकी investigation करने के लिए एलन उसके room में पोच गया इस racket को ढूण लेता है एलन ने उसे बुच्छा कि कल रात तुम कहा थे जेरेमी कहता है कि C के पास एक bar में में था एलन उस पर video नहीं करता और उसे arrest कर लेता है एलन की बेटी ने हेलेना के room में एक toy देखा जो सो बजाने लग गए ये देखकर सिल्या उसके पास बहुत ही कुस्से में आई ये toy उसने उससे ले लिया इस वज़े से एलन की बेटी बहुत ही upset थी वो कुछ भी बात नहीं कर रही थी जेरमी ने जो भी कहा था कि वो murder की वक सी के पास के बार में था इस बात के बार में investigate करता है वो आसे उन्हें पता चला कि वो actual में वही पर था वो सिल्या के साथ गया हुआ था पर सिल्या जल्दी से घर पर पोज़ गई थी एलन कहता है कि मुझे पता है वो मेरे पास ही आई थी इस बात सुनने के बाद ट्रांसलेटर उस पर बहुत ज़्यादा गुसा हो जाती है कहती है तुमने मुझे बात क्यों नहीं बताए तुम उसे क्यों कवर करना चाहते हो एलन कहता है कि उसके situation बहुत ही delicate है उसे मेरी protection की जरूरत है अगले दिन एलन ने notice किया कि उसकी बेटी उससे भी बात नहीं करी उससे बुछने पर उसे पता चला कि सिल्या उस पर बहुत जादा गुस्सा हुई थी इसके बाद हम देखते है एलिना की funeral पर सब लोग आये हुए थे वहाँ पर एलन भी पहुचा murder के वक्ग Jeremy बार में था ये confirm होने के बाद उन्हें Jeremy को छोड़ना पड़ता है एलन ने फिर से Jeremy से बात करनी चाहिए वो बुशता है तुम्हारी sister तुम्हें hate क्यों कर दिया का इसके बीचे कुछ reason है Jeremy इस पर गुस्सा हो गया वो एलन को जोर से मारता है कहता है मेरी sister से दूर रहो उसने एलन की complaint उसके superior से कर दिया एलन जब return अपने घर पर जाएगा तो उसकी job जा सकती है पर यह नहीं हो सकता घर उपर सिल्या और Jeremy अकिले थे Jeremy उसे कहता है तुमसे बहुत प्यार करता हो प्लीज हमेशा मेरे साथ ही रहो उसके साथ अलग country में जाना चाहता था सिल्या इसके लिए उसे मना कर देती है कहती है हमारे भीच में कुछ भी हो नहीं सकता सिल्या ने पूछा क्या तुम मदर को मिस करते हो जेरेमी को भी बुरा लग रहा था सिल्या ने फिर से उसे कहा कि प्लीज यहां से चले जाओ जेरेमी इस बात पर गुसा हो जाता है उसने उसका गला पकड़ लिया कहा कि तुम सिर्व मेरी हो मैं तुमें किसी को भी छिनने नहीं दे सकता इसके बात फ्लैश बैक में हमें इन दोनों का बज़पन दिखाय जाता है इसमें जेरेमी की ट्विन ब्रदर को जेरेमी और सिल्या के बारे में पता था इस पर जेरेमी बहुत जादा गुसा हो गया एक रात दिनों बो एन आरो खेल रहे थे जेरेमी का ड्विन ब्रदर है टार्गेट के पास था सिल्या अपने टार्गेट को हीट करने वाली थी पर Jeremy ने उसका Arrows के brother कोई मार दिया इन दोनों ने मिलकर murder किया था Helena को सब कुछ पता था पर फिर भी Jeremy को उसने protect किया था रात में Celia से मिलने के लिए उसका fianसे आया वो कहता है मेरे होने या ना होने से तुम्हें कुछ भी फरक नहीं बढ़ता गुस्ये में उससे ब्रेक अप करकर वहाँ से चला गया रात में सिलिया एलन के पास आती है एलन उसके साथ इंटिमेट होने लग गया उसके सारी चीज़े पूछ लेता है एलन ने पूछा कि तुम्हारे एक्स फियांसे की डेट कैसे हुई थी सिलिया ने का कि उसने मुझे और जेरेमी को एक साथ देखा था हम उसे देखकर हच रहे थे इस स्वज़े से बहुत ज़्यादा हर्ट हो गया इसलिए उसने सुसाइड कर ली एलन पुछता है कि तुमने अपनी मदर को भी मारा था सिलिया केथे कि उसरा जेरेमी मदर को मारने के लिए गया पूर से मार नहीं पा रहा था неё देखा और उसने अपनी मदर को मारने में उसकी हल्प कि हमेशा से ये दोनों एक दूसरे से मिले हुए थे ये कनफेशन हो जाने के बाद भी एलन सिलिया को लाइक करता था तो इस वज़े से उसने उसे जाने दिया कहा कि जल से जल इस कंट्री से चली जा बॉर्डर क्रॉस करते वक्त सिलिया पकड़ी की उस पर शख जाने के बाद उसकी इन्वेस्टिकेशन की जाती है सिल्या ने अपने मदर को जिस पिलो से मारा था इस पिलो का कवर उसने मेर की रूम में छुपा दिया था वाशिंग करने के बाद भी अपने मदर का बलर उसमें था सारे सबूत उसके खिलाफ थे इस बात पर एलन बहुत ज़ादा चेड़ जाता है वो कहता है कि अब मैं तुम्हारी हेल्प नहीं कर सकता पर सिलिया ने उसे बहुत रिक्वेस्ट की अगली राज सबसे छुपा कर वो सिलिया को स्टेशन पर छोड़ देता है कहता है कि अब तुम यहाँ से नियॉयॉक जा सकती हो यह दोनों इस दुसरे को किस करते है और सिलिया स्टेशन पर वेट करे ही थी एलन भी उस पर नज़र रखता है देखता है कि अब वो क्या करेगी सिलिया ने फिर जेरेमी को कॉल कर दिया वो गहती है कि मैं गुम हो चुकी हूँ प्लीज मुझे हेल्प करो जेरेमी उसके पास पोच गया वो गहती है मुझे तुम्हारी जरूरत है जेरेमी ने कहा कि हमारी लाइफ अब बरबाद हो चुकी है पूलिस को हमारे बारे में सब कुछ पता है यह दोनों कभी भी एक साथ अब हैं नहीं सकते वो यहाँ पर उसे एक रूम में लेकर गया उसके साथ लास्ट टाइम वो इंटिमेट होने लग जाता है वो उसे भी गला घोट कर मारने के कोशिश करने लग गया एलन ने सब देख रहा था सिलिया की हेल्प करने के लिए जब तक वो वहाँ पर पहुचा तब तक सिलिया ने जेरेमी को मार दिया था यही पर यह मूवी एंड हो जाती है सिलिया और जेरेमी ने एक दूसरे के साथ होने के लिए बहुत सारी गलत चीज़े की फाइनली एक दूसरे पर भी यह ट्रस नहीं कर सकते थे अपने खुद की जान बजाना इन्हें सही लगा इसी वज़े से जेरेमी ने सिलिया को मारने की कोशिश किये पर सिलिया यह उसे मार देती है अब इसके बाद उसे भी जेल में जाना पड़ेगा तो आज का वीडियो हम यही कतम करते हैं अगर आपको एक्स्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आते रहे तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलेगा वेसे मिलेंगे और एक नमू के साथ तो तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे